जय जय श्री सीताराम। आज का जो सत्संग है, वो है ध्यान की अवस्था में भगवान से बातें करना। ध्यान आप लोग कोई भी शांत स्थान पर जहाँ पे शांति हो, एकांत हो, आसन बिछा लीजिए, उस पर आराम से बैठ के बड़े ही शांत भाव से बैठ जाइए और ये विश्वास रखिए कि हाँ भगवान से स्तुति करने पर, भगवान की प्रार्थना करने पर भगवान ध्यान में आते हैं। उनका साकार रूप से ध्यान करने में कोई कठिनाई भी नहीं है। और यदि कोई ये कहे कि देखी हुई चीज़ हो तो उसका ध्यान होना सहज है, लेकिन बिना देखी हुई चीज़ का ध्यान कैसे हो सकता है? तो बात भी ठीक है। लेकिन जैसे कि संतों ने कहा है, ग्रंथों में लिखा है कि आपके इष्ट देव इष्ट देव का जो भी स्वरूप आपके मन में हो, आप उस स्वरूप का ध्यान कीजिए, उनका आह्वान कीजिए और उनके आने की प्रतीक्षा रखते हुए कि हाँ अब वो आएँगे, इस चौपाई का उच्चारण कीजिए या फिर इस चौपाई का उच्चारण कीजिए। एक बात मैं पूछूँ तो ही कारण कवन बिसारे हूँ मोही। मैं आपसे एक ही बात पूछता हूँ, आपने किस कारण से मुझे भुला दिया है? फिर ये विश्वास करना चाहिए कि हमारे इष्ट देव आकाश में हमारे सन्मुख थोड़ी ही दूर पर हमारे सामने प्रत्यक्ष खड़े हैं। फिर भगवान के चरणों से लेकर मस्तक तक उनका दर्शन कीजिए और उनसे पूछिए, नाथ सकल साधन में हीना, कीनी कृपा जानी जन दीना। हे प्रभु, मैं तो सभी साधनों से हीन हूँ, फिर भी आपने मुझे दीन जानकर दया की है। मैंने तो कोई भी ऐसा साधन नहीं किया जिसके बल पर ध्यान में भी मैं आपके दर्शन कर सकूँ, किंतु फिर भी आपने मुझे दीन जाना और दीन जानकर आपने मुझे ध्यान में दर्शन दिए हैं। इस प्रकार से जब भगवान आ जाएँ, तब भगवान और भक्त के बीच में फिर वार्तालाप होना प्रारंभ होता है। भक्त कहता है, प्रभु, ध्यान में भी आप आने में, प्रकट होने में इतना समय क्यों लगाते हैं? जैसे ही मैं पुकारता हूं, आप पुकारने के साथ ही क्यों नहीं आ जाते? आप इतना तरसाते क्यों हैं? तो भगवान कहते हैं कि देखो, तरसाने में ही तुम्हारा हित है। अच्छा, तरसाने में मेरा हित कैसे है? मैं तो नहीं समझता। आप आ जाएं, मैं तो उसी को अपना हित समझता हूं। तो भगवान कहते हैं कि देखो, यदि मैं देर से आऊंगा तो विशेष लाभ होगा, जो तुम्हारा विरह है, जो व्याकुलता है, वो बढ़ेगी। जो तुम्हारी इच्छा है मेरे दर्शनों की, वो और प्रबल होगी। और फिर उस समय आने में फिर विशेष आनंद भी होगा। जैसे विशेष जब भूख बहुत अधिक तीव्र हो तो फिर भोजन करने में आनंद आता है। तो भक्त कहता है अच्छा ठीक है, लेकिन आपने यदि बहुत अधिक विलंब कर दिया तो हो सकता है कि आपका भक्त आपका जो दर्शन के लिए साधन कर रहा है वो छोड़ भी दे। तो भगवान कहते हैं कि यदि मुझ पर इतना ही विश्वास नहीं है और मेरे आने में यदि थोड़ा विलंब हो जाता है तो जो साधन अपने जो साधक है, जो भक्त है, वो अपने साधन से परेशान होकर उस साधन को छोड़ देता है, तो फिर उसको दर्शन देकर क्या लाभ? फिर उसको दर्शन देने का कोई लाभ नहीं है। अर्थात यदि भगवान ध्यान अवस्था में भी आने में यदि समय लगाएं, आप कह रहे नहीं भगवान नहीं आएंगे, तो भगवान कहते हैं कि जो मन में ये विश्वास कर लेता है थोड़े ही समय बाद कि भगवान नहीं आएंगे, फिर उसको दर्शन देने से मुझे क्या लाभ है? तो भक्त कहता है हाँ ठीक है, लेकिन आपके आने से आप में रुचि तो बढ़ेगी ना, और उससे साधन भी तेज होगा, तो इसलिए आपको यदि हम पुकारें ना तो आप तुरंत आ जाया करो। तो भगवान कहते हैं कि देखो, उचित तो वही है जो मैं समझता हूं और मैं वही करता हूं जो उचित होता है। तो भक्त कहता है प्रभु मुझे भी वैसा ही मानना चाहिए जैसे आप कहते हैं, लेकिन मेरा मन है ना, मन नहीं मानता, वो मानने नहीं देता। आप कहते हैं वही बात सही है, फिर भी मुझे तो यही अच्छा लगता है कि मैं बुलाऊं और आप तुरंत आ जाएं। अच्छा बताइए, वो कौन सी पुकार है जिसके साथ एक बार ही पुकारने पर आप आ सकते हैं? तो भक्त कहता है कि जब माता शबरी के समान कोई मेरी प्रतीक्षा करते हैं, जो मेरे ही विरह से तब तड़पते हैं, तब वैसे मैं आ सकता हूं। या फिर मुझमें प्रेम और विश्वास करके, जैसे गजराज ने मुझे आतुरता से व्याकुल होकर पुकारा था, तब मैं तुरंत आ सकता हूं। या फिर प्रहलाद जी के समान यदि निष्काम भाव से भजन करने वाला यदि मुझे पुकारे तो भी मैं बिना बुलाए भी आ सकता हूं। कब? जब प्रहलाद जी के समान कोई निष्काम भाव से भजने वाला है, तब उस समय में मैं बिना बुलाए भी आ सकता हूं। सकल कामना ही निजे राम भगति रसलीन।
तो भक्त कहता है कि प्रभु, आप विरह देते हैं, व्याकुल करके आते हैं, ये आपकी कैसी आदत है? क्या अपने भक्त को तड़पता देखकर आपको बुरा नहीं लगता, आपको आनंद आता है? तो भगवान कहते हैं, नहीं, ऐसा नहीं है। विरह से जो व्याकुलता होती है, वो बड़े ऊँचे दर्जे की होती है। क्यों? क्योंकि उस व्याकुलता से प्रेम की वृद्धि होती है। और फिर क्षण भर का वियोग भी भक्त सहन नहीं कर सकता, उसको फिर सदा के लिए मेरी प्राप्ति हो जाती है। एक बार मिलने के बाद फिर कभी वो मुझके छोड़ता नहीं। जैसे भरत जी चौदह साल तक विरह से व्याकुल रहे और फिर उन्होंने मेरा साथ कभी नहीं छोड़ा। तो भक्त कहता है अच्छा तो फिर आपको कभी कोई कार्य होता था तो आप लक्ष्मण जी और शत्रुघ्न जी को ही तो देते थे, भरत जी को नहीं देते थे, इसका क्या कारण था? तो भगवान कहते हैं, वो बात बड़ी अच्छी है। भगवान कहते हैं कि प्रेम की अधिकता के कारण। भरत जी का जो मुझसे प्रेम था ना, बहुत अधिक था, और उस प्रेम की अधिकता के कारण ही भरत मेरा वियोग सहन नहीं कर सकता था। अच्छा तो फिर उन्होंने चौदह साल आपके बिना कैसे बिताए? तो भगवान कहते हैं, मेरी आज्ञा से बंध कर, मेरी आज्ञा के कारण ही उसको मेरा वियोग सहना पड़ा, और उसी वियोग से उसके प्रेम की इतनी वृद्धि हुई कि फिर उसका मुझसे कभी वियोग हुआ ही नहीं। तो भक्त कहता है, लेकिन भाई उस समय भी आपने भरत जी का कुछ हित तो सोचा होगा ना, उसमें भरत जी का कोई कल्याण तो सोचा होगा। तो भगवान कहते हैं कि चौदह साल का जब विरह सहन करने से वो उस विरह को, उसके और मिलने को तत्व को जान गया, फिर एक क्षण भर का भी जो वियोग है वो उसे युग के समान प्रतीत होने लगा। यदि ऐसा नहीं होता तो मेरी ओर उसका इतना प्रेम कभी नहीं होता। तो भक्त कहता है कि विरह से यदि व्याकुल होकर निराशा भी तो हो सकती है ना। तो भगवान ने फिर कहा, मैं तुमसे पहले ही कह चुका हूँ कि जो विरह से व्याकुल हो जाए, मेरे दर्शनों की जो इच्छा है उसका ही त्याग कर दे, फिर ऐसे मनुष्यों के लिए फिर दर्शन देने की मुझे कोई आवश्यकता नहीं है। तो भक्त कहता है, फिर ऐसे जो मनुष्य हैं उनको आपके दर्शन के लिए क्या करना चाहिए? तो भगवान कहते हैं कि जिस जिस किसी भी प्रकार मुझमें श्रद्धा और प्रेम की वृद्धि हो, वो प्रयास करना चाहिए। अच्छा, तो क्या बिना श्रद्धा और प्रेम के दर्शन नहीं हो सकते क्या? भगवान कहते हैं हाँ, नहीं हो सकते, यही नीति है। तो भक्त कहता है, लेकिन आपकी ओर से कुछ छूट मिल जाती तो कुछ रियायत कर देते।
तो, तो भगवान कहते हैं कि किसी पर की जाए और किसी पर नहीं की जाए तो फिर विषमता होगी ना, और सब पर सब पर हो नहीं सकती। तो भगवान से भक्त कहता है तो फिर क्या ऐसी कभी नहीं हो सकती कि आप कृपा कर दें, आप दर्शन दे दें बिना श्रद्धा बिना विश्वास के? तो भगवान कहते हैं हाँ हो सकता है। जन्म जन्म मुनि जतन कराही, अंत राम कही आवत नहीं। अंत समय के लिए ऐसी छूट है। उस समय यदि बिना श्रद्धा और प्रेम के भी केवल मेरा स्मरण करने से ही मेरी प्राप्ति हो जाती है। ये जो एक लाइन है ना, ये जीवन भर की पूंजी समझिए इसे, इसे जीवन भर की पूंजी समझिए कि यदि जीवन भर किसी से भजन नहीं बना, साधन नहीं बना, और भजन साधन बना भी यदि मन नहीं लगा, श्रद्धा नहीं हुई, विश्वास नहीं हुआ, तो भी अंत समय, अंत समय में भी यदि ऐसा हो जाए कि भगवान का नाम जीवा पे आ जाए, तो बिना और श्रद्धा और बिना प्रेम के भी केवल स्मरण करने से ही भगवान कह रहे हैं कि मेरी प्राप्ति उसे हो जाती है। तो भक्त ने कहा अच्छा तो फिर ये तो फिर जो विशेष छूट है ये फिर उसके लिए ही क्यों रखी गई है? तो भगवान कहते हैं कि देखो, उसका जीवन समाप्त हो रहा है, सदा सदा के लिए वो इस मनुष्य शरीर को त्याग कर जा रहा है, इसलिए उसके लिए ये छूट रखी गई है। तो भक्त कहता है हाँ ये तो उचित ही है, अंत समय के लिए तो विशेष छूट रखी ही जानी चाहिए, लेकिन अंत समय में मन, बुद्धि, इंद्रियाँ ये अपने वश में तो रहते नहीं है, तो फिर उस समय आपका स्मरण करना भी वश की बात कहाँ होती है? देखिए, अंत समय मन, बुद्धि, चित्त, इंद्रियाँ सभी हमारे वश से बाहर हो जाते हैं। उस समय यदि आप प्रयास करेंगे कि लाओ हम राम राम कह लें, हम राम राम बोल लें, जय सिया राम कह लें, जय श्री राम कह लें, श्री राम जय जय राम जय जय राम कह लें, तो ये आपके बस का उस समय रहेगा नहीं। तो भगवान कहते हैं कि इसके लिए तो इसलिए सदा सर्वदा मेरा स्मरण रखने का अभ्यास करना चाहिए। जो ऐसा अभ्यास रखेगा उसको अंत समय भी मेरी स्मृति अवश्य होगी। तो भक्त कहता है आपकी स्मृति तो मुझे सदा बनी रहे, इसके लिए तो मैं इच्छा रखता हूँ और कोशिश भी करता हूँ, लेकिन प्रभु मन है ना थोड़ा चंचल है, उद्दंड है, इसके आगे मेरी कोशिश चलती नहीं है, तो इसके लिए कोई उपाय आप बता दीजिए। तो भगवान कहते हैं कि देखो, जहाँ जहाँ तुम्हारा मन जाए वहाँ वहाँ से उसको लौटा कर प्रेम से समझाकर बुझाकर उसको पुनः मुझमें लगाओ, उसे मुझको सब जगह समझकर जहाँ जहाँ मन जाए वहीं मेरा चिंतन करना आरंभ कर दो।
तो भक्त कहता है कि ये बात तो मैंने सुनी है, पढ़ी भी है और मैं समझता भी हूँ, लेकिन उस समय मुझे ये युक्ति याद ही नहीं रहती है, इस कारण आपका स्मरण नहीं हो पाता। तो भगवान कहते हैं कि देखो, आसक्ति के कारण ही ये तुम्हारी बुरी आदत पड़ी हुई है। इस आसक्ति का नाश और आदत सुधारने के लिए महापुरुषों का संग करो और नाम जप का अभ्यास करो। तो भक्त कहता है कि प्रभु, ये तो किया भी जा सकता है और उससे लाभ भी होता है, लेकिन मेरा दुर्भाग्य से यह भी तो हर समय नहीं हो पाता। तो भगवान कहते हैं नहीं नहीं, इसमें तुम्हारा दुर्भाग्य दोष ही नहीं है। इसमें दुर्भाग्य की क्या बात है? दुर्भाग्य सौभाग्य तो कर्म के अधीन है, लेकिन मेरा भजन, मेरी भक्ति कर्म के अधीन नहीं है। इसमें तो तुम्हारी कोशिश की ही कमी है। भगवान से भक्त कहता है कि प्रभु, भजन और सत्संग कोशिश से ही होते हैं। मैंने तो सुना है कि सत्संग पूर्व के जो पुण्य इकट्ठे होते हैं उनके होने पर ही होता है। तो भगवान कहते हैं कि देखो, मेरा और सत्पुरुषों का आश्रय लेकर जो भजन के लिए प्रयास किया जाता है वो अवश्य सफल होता है। उसमें कुसंग है, आसक्ति है और जो संचित कर्म है वो बाधा तो डालते हैं, लेकिन इसके तीव्र अभ्यास से जितनी बाधाएं हैं उन सबका नाश हो जाता है और धीरे धीरे साधन की उन्नति होती है और श्रद्धा और प्रेम की वृद्धि भी होती है और फिर जितने विघ्न हैं, बाधाएं हैं, वो नजदीक नहीं आ सकती। प्रारब्ध है, लेकिन प्रारब्ध केवल पूर्व के जो जन्म के किए हुए कर्म हैं उनके अनुसार ही भोग प्राप्त करवाता है। वो नवीन जो शुभ कर्म हो रहे हैं उसमें बाधा नहीं डाल सकता। जो बाधा होती है वो हमारे साधन की कमजोरी है, वो वो भक्त के साधन की कमजोरी से होता है। और जो तुमने बात कही कि पूर्व संचित पुण्यों की, तो पूर्व संचित जो पुण्य है उनके अतिरिक्त भी जो श्रद्धा और प्रेम पूर्वक कोशिश करने पर भी मेरी कृपा से सत्संग मिल सकता है, चाहे पूर्व संचित कर्म हो चाहे ना हो। तो भक्त कहता है कि प्रभु देखिए, बहुत से लोग सत्संग करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब सत्संग नहीं मिलता तो फिर अपने भाग्य की निंदा करने लगते हैं। क्या ये ठीक है? भगवान कहते हैं कि देखो ठीक तो है, लेकिन यहां पे धोखा हो सकता है। क्यों? क्योंकि ऐसा जब भाव आ जाता है तो साधन में ढिलाई आ जाती है। जितना प्रयत्न करना चाहिए उतना करने पर यदि सत्संग ना हो तो ऐसा माना जा सकता है, लेकिन इस विषय में प्रारब्ध की निंदा नहीं करनी चाहिए। अपने में जो श्रद्धा और विश्वास, जो प्रेम की कमी है, उसकी ही निंदा करनी चाहिए।
क्यों? क्योंकि यदि श्रद्धा और प्रेम से यदि भजन किया जाए तो श्रद्धा और प्रेम से नया प्राप्त बनकर भी कल्याणकारी सत्संग मिल सकता है। तो भक्त कहता है कि प्रभु आप इतनी देर से सत्संग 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 बात कर रहे हैं, तो सत्संग की इतनी महिमा क्यों करते हैं आप? तो भगवान कहते हैं, बिनु सत्संग न हरि कथा तेहि बिन मोह न बाग। है ना? कि देखो, बिना सत्संग के तो ना भजन, ना ध्यान, ना सेवा, ना ही अन्य कोई साधन होता है और ना ही मुझमें अनन्य प्रेम ही हो सकता है। सत्संग के बिना मेरी प्राप्ति होनी कठिन है, इसी से मैं सत्संग की इतनी महिमा करता हूं। तो भक्त कहता है कि प्रभु फिर बतलाइए, फिर सत्संग के लिए और क्या उपाय किया जाए? तो भगवान कहते हैं कि देखो, उसका उपाय मैं पहले ही बता चुका हूं कि श्रद्धा और प्रेम से सत्संग के लिए कोशिश करने पर मेरी कृपा से सत्संग मिल सकता है। तो भक्त कहता है कि प्रभु अब मैं सत्संग के लिए ना और भी विशेष प्रयास करूंगा, आपसे भी मैं निष्काम प्रेम भाव से भजन ध्यान होता रहे, मैं इसके लिए आपसे सहायता मांगता हूं, आप मेरी सहायता कीजिए, आप मुझ पर कृपा कीजिए। तो भगवान कहते हैं कि देखो, तुम अपनी बुद्धि के अनुसार ठीक ठीक मांग रहे हो, लेकिन वो तुम्हारे मन को उतना अच्छा नहीं लगता जितने कि विषय भोग लगते हैं। बुद्धि से तुम मांग रहे हो ना, लेकिन तुम्हारे मन को ये सब अच्छा नहीं लगता जो तुम कह रहे हो। तो भक्त कहता है हाँ, बुद्धि से तो मैं चाहता हूं, लेकिन मन बड़ा ही चंचल है, इससे रुचि जब कम हो जा होने के कारण ना उसको भजन ध्यान अच्छा नहीं लगता, तो फिर उसके आगे प्रभु मैं थोड़ा सा लाचार हो जाता हूँ। इसलिए तो आपकी विशेष कृपा मांग रहा हूं, इसलिए तो मुझे आपकी विशेष कृपा चाहिए। तो भगवान कहते हैं कि देखो, मन की भजन की ध्यान की ओर यदि मन की गति नहीं है, यदि मन की कम रुचि है, तो भी यही प्रयास करते रहो कि वो भजन में ध्यान में लगा रहे। धीरे धीरे उसमें रुचि हो जाएगी और रुचि होकर भजन ध्यान ठीक ठीक होने लगेगा। तो साधक कहता है कि मैं अपनी शक्ति के अनुसार प्रभु कोशिश तो करता रहा हूं, लेकिन अभी तक कोई भी ऐसा संतोषजनक कोई परिणाम हुआ नहीं। इसी से थोड़ा सा मेरा जो उत्साह है थोड़ा कम हो गया है, और यही विश्वास है कि आपकी दया से ये काम हो सकता है, इसलिए आपको आपको विशेष दया करनी चाहिए। तो भगवान कहते हैं कि नहीं, देखो उत्साह से ही नहीं होना चाहिए, मेरे ऊपर भार डालने से सब कुछ हो सकता है, ये ठीक है, लेकिन मेरी आज्ञा के अनुसार कटिबद्ध होकर, संकल्प होकर यदि चलने की तुम कोशिश करोगे ना, तो देखो ये मत समझो कि हाँ हमने कोशिश कर ली है, अभी कोशिश करने में बहुत कमी है, तुम्हारी शक्ति के अनुसार अभी कोशिश नहीं हुई है, इसलिए खूब तत्परता से लग जाओ, भजन करो, कोशिश करो, नाम जप करो। तो भक्त फिर कहता है कि प्रभु आपका आश्रय लेकर और कोशिश करने की मैं चेष्टा करूंगा, मैं प्रयास करूंगा, लेकिन काम तो आपकी ही दया से होगा ना। तो भगवान कहते हैं ये तो तुम्हारे प्रेम की बात है कि तुम मुझ पर विश्वास रखते हो, लेकिन सावधान रहना, भूल से भी कहीं कमी ना आ जाए। मैं कहता हूं कि तुम्हें देखो अपना जो प्रयास है वो बढ़ाना चाहिए, और जब मेरा यह कहना है तो फिर तुम्हारे प्रयास में कमी का कोई कारण नहीं होना चाहिए। केवल तुम्हारा मन ही तुम्हें धोखा दे रहा है। तो जो तुम कहते हो ना कि मन नहीं लगता, उत्साह कम हो जाता है, ये बात मन में मत आने दो, हमेशा प्रयास करते रहो, प्रयासरत रहो। तो भक्त कहता है कि प्रभु शांति और प्रसन्नता नहीं मिलती है ना तो मेरा उत्साह कम हो जाता है। तो भगवान कहते हैं कि जब तुम मुझ पर भरोसा रखते हो तो फिर कार्य की सफलता की ओर क्यों ध्यान देते हो? वो भी तो कामना ही है ना। तो भक्त कहता है हाँ प्रभु कामना तो है, लेकिन वह है तो केवल भजन ध्यान की वृद्धि के लिए ना। देखिए यहां पे फिर बड़ा सुंदर प्रसंग आ गया ना कि भगवान साधक कह रहा है कि प्रभु कामना तो है, लेकिन है तो आपके भजन ध्यान के लिए ना, और तो कोई कामना नहीं है। तो भगवान क्या कह रहे हैं? भगवान कह रहे हैं कि जब तुम मेरी शरण में आ गए हो तो फिर भजन ध्यान की वृद्धि के लिए, भजन ध्यान में तरक्की के लिए, शांति के लिए, प्रसन्नता के लिए तुम्हें चिंता क्यों करनी है? तुम तो मेरी शरण में आ गए हो ना, तुम्हें तो मेरे आज्ञा पालन पर ही विशेष ध्यान रखना चाहिए कि मैंने तुमसे क्या कहा है। जो तुम कर रहे हो उसका फल क्या हो रहा है, इस पर तुम्हें ध्यान नहीं देना चाहिए। जो मैंने किया है तुम बस वही करो। तो भक्त कहता है कि प्रभु कार्य करेंगे, सफलता नहीं मिलेगी तो थोड़ा सा उत्साह तो कम हो जाता है, और थोड़ा सा उत्साह कम होता है तो फिर भजन ध्यान नहीं बनता। तो भगवान कहते हैं कि देखो ये ठीक है, लेकिन सफलता में जो कमी है उसे देखकर भी तुम्हारे प्रयास में कमी नहीं होनी चाहिए। मुझ पर विश्वास करके निरंतर मेरी आज्ञा का अनुसरण करते हुए निरंतर प्रयास करते रहो। तो भक्त कहता है कि प्रभु ये बात तो ठीक है, आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन फिर भी शांति और प्रसन्नता जब नहीं मिलती है तो प्रयास में कमी तो हो ही जाती है। तो भगवान कहते हैं हाँ ऐसा होता है, ऐसा होता है तो तुमने फिर मेरी बात पे ध्यान कहां दिया? इसमें तो केवल तुम्हारे मन का धोखा ही हुआ ना।
भक्त कहते भगवान तो फिर इसमें मेरे संचित पाप कारण नहीं है, क्या वो मेरे उत्साह में तो बाधा नहीं डाल रहे? तो भगवान कहते हैं, सावधान, मेरी शरण हो जाने पर पाप रहते ही नहीं। तो भक्त कहता है, प्रभु ये तो मैं जानता हूँ, लेकिन वास्तव में आपकी पूर्णता शरण में कहाँ हुआ हूँ? अभी तो केवल वचन मात्र से ही आपकी शरण हुआ ना, अभी तक तो मैंने केवल कहा है ना, मैं आपके शरण कहाँ हुआ हूँ? फिर देखिए भगवान की वाणी कितनी सुंदर है। भगवान कहते हैं कि जो वचन मात्र से भी एकमात्र एक बार मेरी शरण में आ गया, केवल वचन मात्र से, मैं उसका कदापि परित्याग नहीं करता। किंतु तुम्हें, तुम्हें तो जैसा तुम्हारा भाव है ना, उसके अनुसार मेरी शरण में होने के लिए प्रयास करना चाहिए। भले ही मैं ठुकराऊं ना, तुमने कहा ना, मैंने स्वीकार कर लिया, लेकिन जो तुम्हारा भाव है उसके अनुसार फिर भी तुम प्रयास करते हो। तो भक्त कहता है कि प्रभु प्रयास तो खूब करता हूं, लेकिन मन, मन के आगे मेरी कुछ चलती नहीं है। तो भगवान कहते हैं कि खूब कोशिश करता हूं, ये मानना गलत है। कोशिश थोड़ी करते हो और उसको मान बहुत लेते हो। तो फिर प्रभु इसके सुधारने के लिए मैं विशेष प्रयास करूंगा, लेकिन शरीर में और सांसारिक विषयों में आसक्ति रहने पर मन चंचल होने के कारण आपकी दया बिना पूर्ण शरण हुए प्राप्त करना बहुत कठिन प्रतीत होती है। भगवान कहते हैं कि देखो, मेरी दया, मेरी कृपा प्राप्त करना तुम कठिन मानते हो, इसीलिए कठिन तुम्हें प्रतीत होती है, वास्तव में मेरी कृपा कठिन नहीं है। तो भक्त कहता है प्रभु कठिन कैसे नहीं मानूं मैं, मुझे तो ऐसा प्रत्यक्ष अनुभव होता है ना। तो भगवान कहते हैं ठीक है, यदि अनुभव होता है तो होता रहे, लेकिन तुम्हें मेरी बात की ओर ही ध्यान देना चाहिए। जो तुम्हारे अनुभव में आ रहा है, जो तुम्हारा मन कह रहा है, जो तुम्हारा चित्त कह रहा है, तुम्हारी इंद्रियां कह रही है, जो तुम्हारी बुद्धि कह रही है, उस पर ध्यान मत दो कि मेरा भजन नहीं बनना, मेरा नाम जप नहीं बनना, मेरा साधन नहीं बनना, मेरा अनुभव नहीं हो रहा, मुझे नाम जप की शक्ति नहीं दिखाई दे रही, मेरी जीवा कार्य नहीं कर रही। तुम इन सब पे किसी पर ध्यान मत दो, तुम बस मेरे वचन पे ध्यान दो कि एक बार वचन मात्र से जो मेरी शरण में आ जाता है, मैं कदापि उसका कभी परित्याग नहीं करता और उसको सभी पापों से वो उसी क्षण मुक्त हो जाता है। भगवान की अभयवाणी कितनी सुंदर। तो भक्त कहता है कि प्रभु तो फिर आज से मैं आपकी दया पर ही भरोसा रखकर प्रयास करूंगा, जिससे वो मुझे कठिन भी मालूम ना पड़े। लेकिन सुना है कि आपके थोड़े से भी नाम जप से, थोड़े से ध्यान से सब पापों को नाश हो जाता है। शास्त्र भी ऐसा कहते हैं, आप भी ऐसा ही कहते हैं। तो प्रभु जब पापों का नाश हो जाता है, फिर जो वृत्तियां हैं ये मलिन होने का क्या कारण है? थोड़ा सा भजन ध्यान तो मेरे द्वारा भी होता ही होगा ना।
भगवान कह रहा है कि देखो, भजन ध्यान से सब पापों का नाश होता है, ये सत्य है, लेकिन इसमें कोई विश्वास करे तब ना। विश्वास करे तब। जो अभी कुछ दिन पहले मैंने जब शंकर जी और पार्वती जी का एक प्रसंग डाला था, श्रद्धा और विश्वास की कमी होने पर, तो वही बात भगवान कह रहे हैं कि देखो, भजन ध्यान से सारे पापों का नाश हो जाता है, लेकिन कोई इसमें विश्वास करे तब। तुम्हारा भी तो इसमें पूरा विश्वास नहीं है ना, क्योंकि तुम मान रहे हो कि पाप का नाश नहीं हुआ, वो भी थोड़े से, वो भी वैसे ही पड़े हुए हैं। तो प्रभु फिर विश्वास ना होने में क्या कारण है? तो भगवान कहते हैं, नीच नास्तिकों का संग, संचित पाप और दुर्गुण, वो तुम्हें विश्वास होने नहीं देते। नीच किसे कहते हैं? जो झूठ बोलने वाले हैं, जो कपट करने वाले हैं, जो चोरी करने वाले हैं, जो हिंसा करने वाले हैं और शास्त्र के विपरीत कर्म करने वाले हैं, उन्हें नीच कहते हैं। नास्तिक जो ईश्वर को, वेदों को, शास्त्रों को ना मानने वाले हैं, उनको नास्तिक कहते हैं। तो भक्त कहता है कि प्रभु पाप और अवगुण क्या अलग अलग हैं? तो भगवान कहते हैं कि तो देखो, चोरी, झूठ, हिंसा, दंभ, पाखंड, ये सब पाप है, और राग, द्वेष, काम, क्रोध, अहंकार, ये दुर्गुण है। अच्छा, तो प्रभु फिर इन सब का नाश कैसे हो? तो भगवान कहते हैं कि इनके नाम के लिए निष्काम भाव से भजन, ध्यान, सेवा, सत्संग आदि करना ही सबसे उत्तम है। तो भक्त कहता है कि प्रभु सुना है कि वैराग्य होने से भी राग, द्वेष आदि दोष नाश हो जाते हैं और उससे भजन ध्यान का भी साधन भी अच्छा होता है वैराग्य होने से। तो भगवान कहते हैं कि ठीक है, वैराग्य से भजन ध्यान का साधन बढ़ता है, लेकिन अंतःकरण शुद्ध हुए बिना भी दृढ़ वैराग्य भी तो नहीं होता जब तक अंतःकरण शुद्ध है। यदि कहो तो शरीर और सांसारिक भोगों में दुख और दोष बुद्धि होने के कारण भी वैराग्य हो सकता है। संसार में बहुत अधिक दुख मिल रहे हैं, परेशान हो गए, अरे संसार में कुछ नहीं है, ये भी एक वैराग्य की है ना। कभी कभी किसी के घर के कोई परिजन का शरीर पूरा हो जाए, उस समय अरे संसार में कुछ नहीं है, हमारा तो जीना बेकार है, वो भी संसार से वैराग्य हो गया, वैराग्य हो जाता है ना। लेकिन ये जो वृत्ति है ये ठीक नहीं है, ये इसके लिए जो उचित साधन जो किया जाता है ना, उन्हीं से ही होती है। इसलिए भजन, ध्यान, सेवा, सत्संग ये सब करने की चेष्टा करनी चाहिए, प्रयास करना चाहिए। तो भक्त कहता है कि प्रभु अब ये बता दीजिए कि अब आप प्रत्यक्ष में दर्शन मुझे कब देंगे? ध्यान में तो अब आते ही है ना। तो भगवान कहते हैं कि इसके लिए तुम चिंता क्यों करते हो? जब हम ठीक समझेंगे उसी वक्त हम देंगे। वैद्य जब ठीक समझता है तब अपने आप ही रोगी को अन्न देता है। रोगी को तो वैद्य पर ही निर्भर रहना चाहिए ना। तो भक्त कहता है कि प्रभु आपका कथन भी ठीक है, लेकिन रोगी को भूख लगती है तो फिर मुझे अन्न कब मिलेगा?
ऐसा कहता है ना? तो जो अन्न के लिए आतुर है, व्याकुल है, वो तो पूछता ही रहता है ना। तो भगवान कहते हैं कि वैद्य जानता है कि रोगी की भूख सच्ची है या झूठी है। भूख देखकर भी यदि वैद्य वैद्य रोगी को अन्न नहीं देता तो उसे ना देने में भी उस रोगी का ही हित है। तो साधक कहता है कि प्रभु ठीक है, लेकिन आपके दर्शन ना देने में क्या हित है? आप दर्शन नहीं देते हैं तो मेरा क्या कल्याण है ये तो मैं नहीं समझता। वही मुझे तो दर्शन देने में ही अपना कल्याण दिखता है ना। रोटी से तो नुकसान हो भी सकता है, लेकिन आपके दर्शन से तो कभी नुकसान नहीं होता ना, लाभ ही लाभ होता है। इसलिए आपका मिलना और रोटी का मिलना ये दोनों एक समान थोड़ी ही है, दोनों अलग अलग है ना। तो अब भक्त का ये प्रश्न है, अब भगवान आगे भक्त के प्रश्नों का कैसे उत्तर देते हैं, क्या कहते हैं, इसको हम सभी अब अगले भाग में सुनेंगे। आज के लिए यहीं विश्राम देते हैं। जय जय श्री सीताराम।